पतिपत्नी की सच्ची घटना दोस्तों आज हम आपके सामने एक रोचक कहानी लेकर आए हैं, जिसमें पतिपत्नी की एक वास्तविक घटना का वर्णन है। यह कहानी बताती हैं कि किस तरह दो इनसान एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यह कहानी एक छोटे से गाव में रहने वाले एक नौजवान लड़के की है। उसका नाम राम था और वह अपने परिवार के साथ रहता था। राम का परिवार बहुत ही सामान्य था और उनकी आर्थिक स्थिती भी ठीक ठाक नहीं थी। उनकी कमजोर आर्थिक स्थिती के बीच भी राम ने कोशिश की अपनी पढ़ाई में ध्यान देने की लेकिन उनके घर के आर्थिक हालात के कारण वहाँ अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाया राम ने एक छोटी सी नौकरी शुरू की जहां उसे बहुत मुश्किल के साथ बहुत ही कम वेतन मिलता था उस वक्त उसे एक लड़की के साथ शादी करने का मौका मिला लड़की का नाम सीता था सीता भी बहुत ही सामान्य परिवार से थी लेकिन उसका परिवार उसे शादी करने से मना कर दिया था राम ने ने अपने परिवार को और सीता को उसके परिवार को समझाया और उन्होंने अन्ता शादी कर ली उनकी शादी के बाद राम और सीता के बीच बहुत बड़ी परेशानिया शुरू हो गई वह दोनों बहुत मुश्किल से अपने रोजिरोटी का ख्याल रख पा रहे थे फिर एक दिन राम को अपनी नौकरी छोड़नी पड़ी जिससे उनकी आर्थिक स्थिती और बिगड़ गई सीता भी एक छोटी सी नौकरी करती थी लेकिन वहां उससे भी छुटी ले लेनी पड़ती थी क्योंकि वहां घर के कामों को भी संभालती थी इस बीच राम को एक दिन एक बहुत ही खास मौका मिला जिससे उनकी आर्थिक स्थिती बदल गई वहाँ अपनी नौकरी के दोरान एक सयोगवश एक स्वयनसेवी संस्था से मिला उस संस्था में उन्हें एक समुदाय की मदद करने का मौका मिला राम ने अपनी पत्नी सीता के साथ मिलकर उस समुदाय की मदद की और उन्होंने वहाँ से जुड़कर एक स्वयनसेवी टीम बनाई उन्होंने उस समुदाय के लोगों को रोजगार देने का प्रयास किया और उनकी आर्थिक स्थिती में सुधार किया वहां से राम और सीता की नई जिम्मेदारिया शुरू हो गई और उन्होंने अपनी जिन्दगी में एक नया मोड लिया राम और सीता ने इस समय में एक दूसरे के साथ एक संधर्ष किया और एक समझोता किया कि वे अपनी आर्थिक स्थिती को सुधारने के लिए एक साथ काम करेंगे वे अपने दोनों के समय का ध्यान रखने लगे और अपने परिवार के साथ खुशाल जिन्दगी जीने लगे आजकर पती-पत्नी की जोडी एक आम जोडी है जिसे हर दिन हमारे आसपास देखा जा सकता है इस कहानी से हम सीखते हैं कि किसी भी रिष्टे को तब तक नश्ट नहीं होने देना चाहिए जब तक आप उसे सुधानने के लिए एक साथ काम करते रहते हैं राम और सीता की यह कहानी हमें एक साथ जीने और जिन्दगी में सफलता पाने का संदेश देती है इस कहानी से हमें यह भी सीख मिलती है कि हमेशा अपनी समस्याओं का सामना करने के लिए निर्णय लेने से पहले अपने रिष्टों को सुधानने के लिए समय निकालना चाहिए अंत में इस कहानी से हमें यह भी सीख मिलती है कि रिष्टों में सही संतुलन होना बहुत महत्वपूर्ण है अगर हम अपने पती या पत्नी को समझने की कोशिश नहीं करेंगे और उनके साथ सही संबाद नहीं करेंगे तो हमारे रिष्टे अनिश्चित हो जाएंगे इस कहानी का संदेश यह है कि हमें हमेशा अपने रिष्टों को समवादने के लिए प्रयास करना चाहिए और संधर्शों के बीच भी सही संतुलन बनाए रखना चाहिए राम और सीता की यह कहानी हमें यह बताती है कि रिष्टों में प्रेम, समझदारी और सही समवाद बनाए रखना हमेशा जीवन के सफलता का रास्ता होता है इसी तरह हम अपनी जिन्दगी में आने वाली समस्याओं से सामना करते हुए और सही संतुलन बनाए रखते हुए एक खुशाल जिन्दगी जी सकते हैं राम और सीता की कहानी हमें यह सिखाती है कि हमेशा अपने रिष्टों को समवादने के लिए तयार रहना चाहिए और संधर्षों से नहीं हारना चाहिए तो मित्रों यह कहानी आपको पसंद आई है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही औल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करें ऐसे ही नई नई कहानी सुनने के लिए मैं मिलता हूँ एक और नई कहानी के साथ जब तक के लिए नमस्कार